Hello guys, welcome to my YouTube channel V H K blog. So आज का जो रिव्यू होने वाला है jawa Scrambler के ऊपर होने वाला है और बहुत ही बेहतरीन बाइक है। तो अभी तक जिस जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए। और आज हम रिव्यू करेंगे jawa Scrambler का और आप देख सकते हो कितनी अच्छी बाइक है और बाइक की लुक बहुत ही बढ़िया है। ऑफ रोडिंग टायर आपको इसमें पहले से ही मिलेंगे और ख़ास बात तो ये है कि इसमें ट्यूबलेस टायर मिलेंगे। spokes इसमें हैं बट ये बाहर से लगे हुए हैं और बहुत ही बेहतरीन बाइक होने वाली है। सीट कंफर्ट बहुत ही बेहतरीन है एंड uh, आगे से आपको दो साइलेंसर मिल जाते हैं और टायर की बात करूं तो टायर काफ़ी चौड़ा है और ऑफ रोडिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। और साथ में आपको और बाइक में आपको ड्यूअल चेन चैनल एबीएस मिले जाएगा और ये निसान की तरफ से है। और अब इसमें एलईडी लाइट आपको मिल जाती है जो जावा में वैसे हेलोजन लैंप आता था और बहुत ही लुक वाइज काफ़ी बढ़िया है और मीटर कंसोल भी काफ़ी बढ़िया है। ट्रिप मीटर आपको इसमें मिल जाता है और डिजिटल मीटर है और रेडिएटर आगे है और कूलेंट का फैसिलिटी है और सिक्सटीन एटीन लीटर का इसमें आपको fuel tank मिल जाता है। और मैं आपको सामने से दिखा देता हूँ कैसी इसमें मीटर कंसोल है। मीटर कंसोल में आपको पूरा फ्यूल का और एबीएस ऑन ऑफ करने का ऑप्शन भी मिल जाता है आपको।
Krásný zvuk.
और इसका एग्जॉस्ट साउंड काफ़ी बढ़िया है और जो इंजन है 496 सीसी का इंजन है, अप्रोक्सीमेटली 500 सीसी का जो कंपनी क्लेम करती है इंजन को। और काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन किया हुआ है बाइक को, बहुत ही अच्छी लग रही है मतलब लुक वाइज। और आप देख सकते हो कितना क्यूट सा फील आ रहा है बाइक को देख के और राइडिंग पोस्चर भी काफ़ी अच्छा आएगा। मतलब ओवरऑल लुक बाइक का बहुत ही बढ़िया है। मतलब 500 सीसी का आपको इसमें इंजन मिल जाता है, 18 लीटर का आपको इसमें fuel tank मिल जाता है और निशान की तरफ से आपको ड्यूअल एबीएस है, तो और चाहिए कि मतलब सब कुछ एकदम परफेक्ट है बाइक में। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को फिर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिए और चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए। और बहुत ही बेहतरीन बाइक आने वाली है, थोड़ा सा वेट कर सकते हैं आप।